नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने पिछले महीने राष्ट्रीय ऑटोमोबाइल स्क्रैपेज नीति की घोषणा की है। वर्ष 2021 के आम बजट में वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन के द्वारा इसकी जानकारी दी गई थी। देश की इकोनॉमी एवं ऑटो सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए इसे बेहद जरूरी माना जा रहा है। ये पॉलिसी क्या है, इसका कितना और कैसा प्रभाव होगा, आइए इस वीडियो में जानते हैं। 13 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने महत्वाकांक्षी राष्ट्रीय ऑटोमोबाइल स्क्रैपेज नीति शुरू की, जिसका उद्देश्य देश भर में सड़कों से अनुपयुक्त और प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों का उन्मूलन करना है। इसमें फिटनेस परीक्षण के आधार पर 20 वर्ष से अधिक पुराने निजी वाहनों और 15 वर्ष से अधिक पुराने वाणिज्यिक वाहनों का स्वैच्छिक परिमार्जन शामिल है। अब मैं इस पॉलिसी के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डाल रहा हूं। इस योजना के तहत वाहन मालिक फिटनेस टेस्ट के आधार पर अपने पुराने वाहनों को नए वाहनों के लिए स्क्रैप कर सकते हैं। फिटनेस टेस्ट निजी और वाणिज्यिक वाहनों के लिए अनिवार्य है, जिसकी उम्र क्रमशः 20 वर्ष और 15 वर्ष रखी गई है। यदि कोई वाहन फिटनेस टेस्ट में पास नहीं होता है तो संबंधित अधिकारी उस वाहन का पंजीकरण रद्द कर देगा। फिटनेस टेस्ट सरकारी प्रमाणित केंद्रों पर ही किया जाएगा और फिटनेस रिपोर्ट ऑनलाइन उपलब्ध कराई जाएगी। सरकार पीपीपी के आधार पर पूरे भारत में साढ़े चार सौ से पाँच सौ स्वचालित वाहन फिटनेस परीक्षण स्टेशन स्थापित करने की योजना बना रही है। निजी वाहन जो 20 वर्ष से अधिक पुराने हैं को प्रति परीक्षण 300 से 400 रुपए की अनुमानित लागत पर फिटनेस परीक्षण से गुजरना होगा। एक बार जब वाहन को अनफिट करार दिया जाएगा तो उसके मालिक को उसे स्क्रैप करना होगा, जिसके बाद मालिक को एक स्क्रैपिंग प्रमाण पत्र भी प्रदान किया जाएगा और इसके आधार पर ऐसे वाहन मालिकों को विभिन्न प्रोत्साहन प्रदान किए जाएंगे। स्क्रैपिंग सर्टिफिकेट के जरिए मालिक को नया वाहन खरीदने पर 4 से 6 प्रतिशत प्रतिशत तक छूट मिलेगा।
ऐसे वाहन मालिक को नया निजी वाहन खरीदने पर 25 प्रतिशत और नए वाणिज्यिक वाहन खरीदने के लिए 15 प्रतिशत तक रोड टैक्स में छूट मिलेगी। केंद्र सरकार ने यह भी अनिवार्य कर दिया है कि 15 साल से अधिक पुराने सभी सरकारी वाहनों को बंद कर दिया जाएगा। यह पहल भारत में स्वस्थ और सुरक्षित वातावरण बनाने में योगदान देगी। इस स्कीम में स्क्रैपिंग की प्रक्रिया कैसे होगी, अब मैं इसकी जानकारी देता हूँ। 20 वर्ष से अधिक पुराना वाहन यदि अनुपयुक्त पाया जाता है या पंजीकरण प्रमाण पत्र का नवीनीकरण नहीं होता है तो उसका पंजीकरण रद्द कर दिया जाएगा। वाहनों के पंजीकृत मालिक अपने वाहनों के साथ साथ वाहनों के पंजीकरण प्रमाण पत्र, उनके पैन विवरण और अन्य दस्तावेज़ एक पंजीकृत वाहन स्क्रैपिंग सुविधा सेंटर को सौंप देंगे। यदि आपका वाहन चोरी की है तो ऐसी स्थिति में वाहनों के डाटाबेस से सत्यापित करने के उपरांत ही मालिक के लिए अनिवार्य जमा प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। एक बार उपयोग किए गए प्रमाण पत्र पर एजेंसी द्वारा रद्द की मुहर लगा दी जाएगी, जिसके द्वारा, जिससे इसका दोबारा उपयोग न हो सके। सरकार हर साल कबाड़ किए गए वाहनों का डाटाबेस बनाएगी। यह नीति कब से लागू हो रही है, ये भी जान लीजिए। फिटनेस टेस्ट और स्क्रीनिंग सेंटर के नियम 1 अक्टूबर 2021 से लागू हो गए हैं। सरकारी वाहन और पब्लिक सेक्टर यूनिट के वाहन जो 15 साल पुराने हैं, उस पर यह नियम 1 अप्रैल 2022 से लागू हो जाएँगे। भारी वाणिज्यिक वाहनों के लिए अनिवार्य फिटनेस परीक्षण 1 अप्रैल 2023 से लागू होगा, जबकि अन्य सभी श्रेणियों के लिए यह नियम चरणबद्ध तरीके से 1 जून 2024 से लागू हो जाएगा। इस पॉलिसी के उद्देश्य क्या हैं, अब इसे बतलाता हूँ। इस योजना का प्रमुख उद्देश्य अनुपयुक्त वाहनों को देश की सड़कों से हटाना है। सड़कों पर फिट वाहनों को ही चलाया जाए, जिससे प्रदूषण का स्तर कम हो सके। फिट वाहन ईंधन दक्षता को प्रोत्साहित करता है। इससे देश में ऑटोमोबाइल सेक्टर को बढ़ावा मिलेगा, साथ ही नए वाहनों की कीमत में कमी आएगी।
इसका उद्देश्य सड़क परिवहन क्षेत्र में लगभग पचास हजार रोजगार के नए अवसर पैदा करना है। इससे नए निवेश को प्रोत्साहन मिलेगा। खराब वाहन को स्क्रैप करने वाले वाहन मालिक को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इस पहल से देश में नए वाहनों की स्वाभाविक मांग बढ़ जाएगी। स्क्रैपेज नीति के पीछे का क्या अर्थशास्त्र है, अब इसे भी समझ लीजिए। उदाहरण मैं एक कार का लेता हूं। सामान्य रूप से एक कार को बनाने में इस प्रकार से कच्चे माल का प्रयोग होता है। स्टील लगभग पैंसठ परसेंट, एल्यूमिनियम लगभग सात परसेंट, कॉपर लगभग एक प्रतिशत, लीड और अन्य मटेरियल लगभग तेरह प्रतिशत, रबर और प्लास्टिक लगभग पंद्रह प्रतिशत। स्क्रैपिंग से प्राप्त कच्चे माल के उचित पुनर्चक्रण से एल्यूमिनियम, कॉपर, स्टील और अन्य सामग्री के आयात को कम करने में मदद मिलेगी। एक वाहन में उपयोग की जाने वाली निन्यानवे प्रतिशत तक सामग्री को रिसाइकल करने की क्षमता के साथ कच्चे माल की लागत में 40 प्रतिशत तक गिरावट का अनुमान है। पुराने वाहनों को स्क्रैप करने में लिथियम आयन बैटरी के स्थानीय उत्पादन के लिए आवश्यक सामग्री प्राप्त होने की संभावना है। यूरोप, अमेरिका और जापान में ऑटो विनिर्माण क्षेत्र में मांग में वृद्धि के बाद स्क्रैपेज नीति को लागू किया गया है। मुझे विश्वास है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी प्रकार के अन्य जानकारी प्राप्त करने के लिए कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एवं बेल आइकन को कृपया दबा दें। इस वीडियो पर आपके कमेंट एवं सुझाव का हमें इंतजार रहेगा। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।